Good morning students of class five. आज मैं आप लोगों को एसएसटी का चैप्टर सेवन पढ़ाने जा रहा हूँ, जिसमें द हॉट डेजर्ट के बारे में दिया गया है। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, आपके बुक में जो दिया गया है आपको पढ़ना है, इसमें क्लाइमेट, वेजिटेशन, वाइल्ड लाइफ और life in the desert. Okay, तो चलिए अब मैं इस चैप्टर को शुरू करता हूँ। आप इसमें देख रहे हैं दिया गया है। <clears throat> सबसे पहले देखिए, do you <clears throat> do you know that deserts in different continents differ greatly in appearance. अब क्या तुम जानते हो कि डेजर्ट्स जो है डिफरेंट कॉन्टिनेंट्स में जो है वो अलग-अलग जो है उसका जो है, अलग-अलग तरह से प्रकट करता है, अलग-अलग तरह रूप में होता है। Some deserts have huge sand dunes और hills of sand while other deserts consist of rocky plateaus. कुछ डेजर्ट्स जो ऐसे हैं जिसमें, अ, जो है विशाल, अ, बालू का ढेर होता है या फिर वो हिल्स के आकार में आता है, और कुछ ऐसे डेजर्ट्स हैं जहाँ पे, अ, जिसमें रॉकी प्लेट्यू होते हैं। A common feature of all desert is, uh, that there is little water available on the surface. ये कॉमन फीचर्स जो है सारे डेजर्ट्स का वो है कि डेजर्ट के इलाके में जो है बहुत ही कम मात्रा में पानी मिलता है। There are almost no rivers और अदर परमानेंट वाटर बॉडीज। अब देखिए दिया गया है कि there are almost no rivers, यानी, अ, अक्सर जो है, अ, डेजर्ट में जो है नदियाँ या फिर वाटर बॉडीज जो है वो नहीं होते हैं। In some places an underground spring of water creates a pool. कुछ जगहों पर डेजर्ट में जो है वो अंडरग्राउंड वाटर जो है वो spring of water creates a pool, pool के रूप में जो है वो होता है। अ, such a place is called an oasis, और ऐसे जगह को ओसिस बोला जाता है जहाँ पे डेजर्ट के इलाके में पानी मिलता है थोड़ा बहुत। In desert an oasis is the only green patch. Desert में जो है मरुभूमि में जो है केवल ओसिस ही एक ऐसा, अ, म, भाग होता है, ऐसा जगह होता है जहाँ पे जो है वो हरियाली होती है थोड़ा बहुत। अब आइए आपको मैं <clears throat> क्लाइमेट के बारे में बता दूं। जैसा कि यहाँ आप देख रहे हैं क्लाइमेट दिया गया है उसके बारे में। और desert is a place that receives very little और नो रेनफॉल। डेजर्ट जो होता है, रेगिस्तान एक ऐसा जगह है जहाँ पे जो है वह बहुत ही कम वर्षा या नहीं के बराबर जो है वह वर्षा होती है। Most deserts of the earth are found between 15 degree north and 35 degree south of the equator. धरती पर जो अधिकतर जो डेजर्ट हैं वो 15 डिग्री नॉर्थ और 35 डिग्री साउथ वो इक्वेटर के बीच में होता है। They are also known as sub tropical desert as they lie near the tropics. और वे जो है सब ट्रॉपिकल डेजर्ट भी जाने जाते हैं क्योंकि वे ट्रॉपिक्स के नज़दीक हैं। जैसे दिया गया है इसमें Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn. Some examples of hot desert are, देखिए कुछ जो हॉट डेजर्ट का एग्जाम्पल इसमें दिया गया है, Sahara and Kalahari deserts in Africa. Africa में जो कि सहारा और कालाहारी डेजर्ट है वो हॉट डेजर्ट है। <clears throat> इसके बाद दिया गया Thar desert in India and Pakistan.
थार डेजर्ट जो कि इंडिया और पाकिस्तान में है। इसके अलावा Great Australian Desert in Australia and Mojave Desert in North America, और मोजावे डेजर्ट जो कि नॉर्थ अमेरिका में है। Hot deserts experience an extreme climate, that is they remain very hot during the day and very cold during the night. Hot desert जो होता है वहाँ पे जो है, अ, ये दिन के समय में जो है वह काफ़ी गर्मी होती है, जबकि रात का समय जो होता है वो ठंडा हो जाता है। This is because sand heats up quickly. ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बालू जो है वह शीघ्रतापूर्वक बहुत जल्दी जो है गर्म हो जाता है ड्यूरिंग the day, दिन के समय में, and cools down at night, और रात में जो है वो ठंडा हो जाता है। The day temperature reaches as high as fifty degree Celsius in summer. गर्मी के समय में दिन का तापमान जो है वह 50 डिग्री सेल्सियस पर पहुँच जाता है। The Sahara Desert in Africa is the hottest desert in the world. देखिए सहारा डेजर्ट जो कि अफ्रीका में है वो सबसे हॉटेस्ट डेजर्ट है पूरी दुनिया में। The highest temperature here was here was recorded in Libya. दिया गया कि the highest temperature here was recorded in Libya where it reach, reached 58 degree Celsius. सबसे मतलब हाईएस्ट टेम्परेचर, उच्च तापमान जो यहाँ पर था वह रिकॉर्ड किया गया लीबिया में, जो कि 58 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया था। इन विंटर जारा में the deserts located far from the equator are very cold. जारा में क्या होता है तो डेजर्ट, अ, लोकेटेड फार, जो कि, उम, दूर चला जाता है इक्वेटर से, काफ़ी दूरी पर होता है, जिस वजह से, अ, वो बहुत ही जो है वहाँ पे ठंडा होता है। The Gobi Desert in Central Asia has, uh, an average temperature below freezing point. Gobi desert जो कि सेंट्रल एशिया में, मध्य एशिया में हैज़ एन एवरेज टेम्परेचर का औसत तापमान जो है वह बिलो फ्रीजिंग पॉइंट, मतलब फ्रीजिंग पॉइंट से नीचे होता है। अब आपको <clears throat> मैं ले चलता हूँ अब, अ, नेक्स्ट पेज में, जहाँ पे आपको मैं वेजिटेशन के बारे में बताऊँगा। वेजिटेशन जिसका, अ, अर्थ होता है वनस्पति। ओके, देखिए due to lack of water and, uh, uh, presence of, uh, sandy soil and extreme heat, very few plants, trees and shrubs grow in desert. मतलब दिया गया है कि due to lack of water, पानी की कमी के कारण और ये बालू के मौजूदगी में, उपस्थिति में जो है, अ, एक्सट्रीम और एक्सट्रीम हीट, जो अधिक गर्मी पड़ती है, इस वजह से जो है very few plants, trees and shrubs grow in desert. इस वजह से जो है बहुत ही कम मात्रा में पौधे और झाड़ियाँ, इसके अलावा, अ, जो है ये पेड़ पौधे जो हैं बहुत ही कम निकलते हैं। The plants in the deserts have adapted themselves to suit dry conditions. Plants जो हैं इन द डेजर्ट, मरुभूमि में, रेगिस्तान में जो, अ, ये पौधे होते हैं वो अपने आप को अनुकूलित करते हैं वहाँ की अवस्था के अनुसार। Most plants have roots growing deep into the ground in search of water. बहुत से पौधों की जो जड़ें होती है वो ज़मीन के अंदर बहुत गहराई तक जा चला जाता है वो पानी की तलाश में। To prevent water loss some desert plants have small leaves with a waxy coating. देखिए दिया गया टू प्रिवेंट वाटर लॉस मतलब आ, आ, पानी की कमी को रोकने के लिए जो है सम डेजर्ट्स प्लांट, कुछ आ, जो रेगिस्तान का जो पौधा होता है उसमें स्मॉल लीव्स होती है, मतलब छोटी छोटी पत्तियां होती है, with a waxy coating. Waxy coating मतलब ऊपर से जो है वो गद्देदार परत जैसा बना होता है उसमें। अब देखिए तो this way plants lose less water through evaporation, और इस वजह से इस प्रकार जो है पेड़ पौधों की जो है आ, मतलब पानी जो होता है उसमें वो आ, बहुत ही कम इवेपोरेट हो पाता है। The stems of many desert plants are fleshy. बहुत सारे जो रेगिस्तान के पौधे होते हैं उसका जो स्टेम होता है वो फ्लेसी यानी मांसल होता है, एंड can store water, और उसमें जो है पानी स्टोर रह सकता है। This allows the plant to survive long dry periods, और यह जो है अलाउ करता है the plant पौधों को survive a long dry period, मतलब लंबे समय तक ड्राई पीरियड में रहने, सूखे भागों में रहने में। अब दिया गया examples of desert plants include cactus, thorny bushes, acacia and baobab trees. ये सभी जो है वहाँ के जो है वो प्लांट्स हैं। Date palms also grow around an oasis in the hot desert. Date palm होता है जो कि वहाँ पर जो है डेजर्ट के इलाके में जो है जो मतलब ओसिस का इलाका होता है जहाँ पे हल्का फुल्का थोड़ा बहुत पानी मिलता है, वैसे भागों में जो है डेट पाम्स जो है वो ग्रो होते हैं। This is a very valuable tree for desert dwellers, और यह जो है काफ़ी वैल्यूएबल, वैल्यूएबल जो होता है मूल्यवान पेड़ माना जाता है डेजर्ट के इलाके में। Offering shade as well as fruits, मतलब इससे जो है छाया भी मिलता है और इसके अलावा फ्रूट्स भी। The bark of the date palm is use to make ropes, और इसका छाल जो होता है डेट पाल्म का, इससे जो है इसका प्रयोग किया जाता है रस्सियाँ बनाने में। अब जैसा कि आप इसमें देख रहे हैं कुछ तस्वीर भी दिया गया आपको, मैं अभी दिखा रहा हूँ। देखिए बाओबाब ट्री हुआ, इसके अलावा यहाँ पे आप देख रहे हैं प्रिकली पियर कैक्टस हो गया, इसके अलावा फिर आपको दिया गया डेट पाल्म का तस्वीर दिया गया, उसका अकाकिया ट्री, ये सारे यहाँ पे आपको दिखाया गया। चलिए अब मैं आपको आगे ले चलता हूँ। आगे जो है वाइल्ड लाइफ, वाइल्ड लाइफ होता है मतलब वन्य जीव, वन्य प्राणी जो होता है उसके बारे में। चलिए अब animals and insects that live in harsh desert environment get their water from the food they eat. Many of them stay away from the sun during the daytime and come out during the night in search of their prey. देखिए इनमें से बहुत से ऐसे भी जानवर होते हैं जो दिन के समय में जब सूर्य निकलता है, धूप निकलता है, उस समय में जो है यह काफ़ी उससे दूर चले जाते हैं, मतलब छिप जाते हैं और फिर रात के समय में निकलते हैं और अपने भोजन की तलाश करते हैं, मतलब अपने शत्रुओं को जो उनका जो आहार होता है उसे खोजते हैं। Some animals remain inactive for a long time during dry months. कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं जो इनएक्टिव हो रहते हैं फॉर अ लॉन्ग टाइम, लंबे समय तक, ड्यूरिंग ड्राई मंथ्स, जब ड्राई मंथ्स होता है उस समय में। Camels are the most important means of transport in the desert. Camels जो कि सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है वहाँ का जो है कैमल्स जो ऊँट जो है वो सबसे महत्वपूर्ण जो है ट्रांसपोर्ट यानी यातायात का साधन जो है डेजर्ट के इलाके में माना जाता है। उससे जो है लोग ये यातायात का मतलब सफ़र करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह आते जाते हैं। अब देखिए the hump of the camel stores fat the hump of the camel camel का जो हम्प होता है, जो बॉडी के नेक के ऊपर वाले भाग में आप देखिएगा, वो थोड़ा मोटा जो फूला हुआ भाग होता है, वो हम्प होता है। उसमें जो है वो फैट्स स्टोर रहता है। Camels can eat thorny plants with their thick lips camels जो है वो खा सकता है थॉर्नी प्लांट कटीले पौधों को विद their thick lips अपने मोटे uh, ये लिप्स के सहायता से। Their slit nostrils and heavy eyebrows protect their eyes and nose from sandstorm उनका जो स्लिट नॉस्ट्रिल्स होता है, नथुना होता है एंड हैवी आईब्रो और जो हैवी आईब्रोज होता है, भौएँ होती है, वो प्रोटेक्ट करती है मतलब सुरक्षा प्रदान करता है उन ऊँट को। Their eyes आँखों को and nose from sand storm वो जो सैंड स्टॉर्म जो होती है ये धूल भरी आंधी जिसमें बालू के कण मिले होते हैं, वो वैसा आंधी जो रेगिस्तान में चलता है तो उससे जो है इसे आइज़ और नोज जो है सुरक्षित रहता है इसका ये parts. That is why camel is called ship of desert और इसलिए कैमल को जो है वो शिप ऑफ डेजर्ट भी कहा जाता है मतलब रेगिस्तान का जहाज। The other animals that are found in the desert are foxes, hyenas, hedgehogs, moles, snakes, beetles and scorpions. इसके अलावा और भी जीव जंतु वहाँ पे पाए जाते हैं जिनमें से फॉक्स हुआ, हाइना हुआ, हेडॉग हुआ, मोल्स, स्नेक्स, बिटल्स और scorpions. Ostriches are large flightless birds found in the desert of Africa. देखिए अफ्रीका के डेजर्ट में जो है ऑस्ट्रिच जो कि फ्लाइटलेस बर्ड होता है, जो मतलब नहीं उड़ सकता है, यह जो है अफ्रीका के डेजर्ट में मिलता है। अब आइए, अब मैं आपको <clears throat> ले चलता हूँ ये लाइफ इन द डेजर्ट यानी डेजर्ट रेगिस्तान का जो है जीवन, रेगिस्तान में लोग किस प्रकार से रहते हैं, अपना जीवन बिताते हैं उसके बारे में। ओके, तो आइए अब देखिए इसमें जो है बताया गया है जैसा कि very few people live in the desert, बहुत ही कम लोग जो है डेजर्ट में रहते हैं। They can survive only where water is available, मतलब वे लोग जो है सर्वाइव कर सकते हैं, uh, रह सकते हैं केवल वहीं पर जहाँ पे थोड़ा बहुत पानी अवेलेबल होता है, उपलब्ध होता है। The inhabitants of the hot desert are usually nomads who travel from one place to another. देखिए डेजर्ट के जो <coughs> इनहेबिटेंट्स मतलब the people who live in a particular area और रीजन फॉर मैनी ईयर्स, मतलब जो कई वर्षों वैसे लोग जो आ, किसी खास विशेष इलाके आ, में बहुत दिनों से रहते हैं, कई वर्षों से वो होते हैं। तो of the hot desert are usually nomads, वो जो है नोमैड्स होते हैं, बंजारा जिसको कहा जाता है, who travel from one place to another, जो कि यात्रा करते हैं, सफ़र करते हैं एक जगह से दूसरे जगह। An example of such a nomadic tribe is the famous Bedouins of Arabia and Tuaregs of the Sahara desert. The occupation of the nomads is usually animal herding. मतलब नोमैड्स का जो पेशा होता है वह जो है प्रायः एनिमल हर्डिंग, मतलब एनिमल का जो है वो पालन होता है, एनिमल मवेशी को जो है ना ये जानवरों को पालना, उसको रखना, यही सब होता है। The the non nomadic people who live in the hot desert make their living from farming, animal herding and trading. Non nomadic people जो होते हैं, जो एक जगह स्थायी रूप से जीवन बिताते हैं, वो who live in hot desert, जो ये हॉट DESERT में रहते हैं, make their living from farming, मतलब वो जो अपना रहते हैं वो खेती बाड़ी करते हैं वहाँ पे, इसके बाद मवेशी को पालते हैं या कुछ व्यापार करते हैं। Millet is a popular food crop that is grown where water is available. Millet यह जो है वहाँ का लोकप्रिय भोजन है, जहाँ पे मतलब DESERT के इलाके में जहाँ पे थोड़ा बहुत पानी जो है उपलब्ध होता है, वैसे जगह पे जो है मिलेट की खेती की जाती है। आप लोगों ने सुना होगा हिंदी में ज्वार और बाजरा होता है। अब देखिए, people work in the mines where there are mineral deposit available. लोग जो है वो माइंस में काम करते हैं, खान जो होता है जहाँ पे जो है ये मिनरल्स डिपॉजिट जो है उपलब्ध होता है, such as in the Sahara, जब जैसे दिया गया such as in the Sahara, Sahara में जो है इस प्रकार से लोग जो है माइंस में काम करते हैं। सिंस is दिया गया traders in the desert have been travelling long distances in caravans. Caravans जानते हैं? देखिए दिया गया इसमें कि ट्रेडर्स जो होते हैं, व्यापारी जो होते हैं, जो व्यापार करते हैं, सामान की खरीद बिक्री करते हैं, वो ट्रैवल करते हैं लॉन्ग डिस्टेंस, लंबी दूरी, इन कारावंस। कारावंस होता है जो एक प्रकार का जो वैन होता है जिसमें जो है वो चलती फिरती गाड़ियाँ होती है, जिसमें हर एक चीज़ की सुविधा, मतलब आप उसमें रह सकते हैं, खा सकते हैं, सो सकते हैं, मतलब हर एक तरह की सुविधा दी जाती है। These consist of a row of camels in large number travelling together. हाँ, इनमें देखिए वो कैरावंस जो है यहाँ पे अभी मैंने बताया वो उससे बिल्कुल अलग है। इसमें जो है वो ये ऊँट जो है उसके अलावा ऊँट के साथ जो है बहुत सारे रॉ मटेरियल्स होते हैं in large number travelling together, जिसमें जो है बहुत सारे लोग जो है एक साथ ट्रैवल करते हैं, यात्रा करते हैं। The journey could take months, और यह यात्रा जो है महीनों महीनों तक का होता है, एक एक महीना लगता है इसमें। लार्ज कैनल सिस्टम दिया गया है been constructed to irrigate the land. Large canal system, canal होता है नहर, वो have been constructed जो कि बनाया गया है टू इरिगेट द लैंड, मतलब ज़मीन को सिंचित करने के लिए, सिंचाई करने के लिए जो है वहाँ पे कैनल्स बनाए गए हैं। The Indira Gandhi canal in the Thar desert is one of the one of such canal system. Indira Gandhi canal जो कि थार DESERT में जो है बनाया गया इस प्रकार से। अब देखिए settlements have sprung up in desert near the mines to obtain valuable minerals such as petroleum in Saudi Arab, Iraq and Iran. Petroleum क्योंकि सऊदी अरब में इसका जो है ये पेट्रोलियम का जो है वो निकाला जाता है। इसके अलावा अरब में, ये इराक में है, ईरान में है, ये सभी। चलिए अब आगे आपको जो है मैंने अभी ये लाइफ इन the desert, जीवन जो है डेजर्ट का जो जीवन है वो किस प्रकार का है उसके बारे में मैंने अभी बताया। अब आप यहाँ पे नीचे कुछ वर्ड, ये वर्ड्स वगैरह दिया गया है, देखिए। अब जैसे अडेप्ट हो गया, फिर इसके बाद स्पाइन हो गया, इनहेबिटेंट्स हो गया, नोमैड्स हो गया, ये आपको लर्न करना है। जैसे अडेप्ट का एडजस्ट और modify to the surrounding conditions, इसका spine the sharp and pointed hard और woody outgrowth on a plant that looks similar to a thorn. इसके बाद inhabitants, the people who live in a particular area or region for many years. Nomads, people who travel from one place to another in search of food, water or, uh, pasture for their livestock. Okay, अब आइए आपको मैं <clears throat> इसमें कुछ एक्सरसाइज वगैरह भी दिया गया है। ये अब जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं अंडरलाइन द करेक्ट ऑप्शन, ये आपको कंप्लीट करना है। और इसके अलावा फिर आपको दिया गया क्वेश्चन नंबर बी में जो है वह मैच द फॉलोइंग, जो कॉलम ए और कॉलम बी को एक साथ, मतलब जो जिसके साथ मैच करेगा उसमें आपको मिलाना होगा। फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर सी में fill in the blanks, okay. और तब आइएगा आप क्वेश्चन नंबर डी में, डी में जो है वो आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, तो ये आपको कंप्लीट करना है। वैसे मैं इसका जो है आंसर भी आपको बाद में फिर सेंड कर दूंगा, आप लोग इसे पहले खुद से करके देखिए। ओके, तो अभी मैंने जो है वो चैप्टर सेवन जो है, ये आपका THE HOT DESERT, ये आपको मैंने अभी कंप्लीट किया। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सारे बच्चे जो है इस वीडियो को देख करके इस चैप्टर को बिल्कुल अच्छी तरह से जो है वो समझ लिए होंगे। Okay, thank you.